नमस्कार student student exercise two point two class ninth का exercise two point two N C E R T solution से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि find the value of the polynomials five x minus four x square plus three at x is equal to zero, x is equal to minus one, x is equal to two. ये आपकी बुक में दिया हुआ क्वेश्चन है। यहाँ पर मैंने x की कुछ और वैल्यूज़ दे दी हैं, इसे आप अपने होमवर्क कॉपी में आप प्रैक्टिस कीजिएगा और इसके आंसर को पब्लिकली कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आइए अब यहाँ पर आप देखें, आपके पास p x, P x जो है five x minus four x square plus three है, ये फर्स्ट नंबर के लिए है। तो यहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो है, आप यहाँ लिखें p zero. P zero का मतलब हो गया कि जहाँ जहाँ x की वैल्यू है वहाँ पर ज़ीरो रखा जाएगा। तब आप यहाँ लिखेंगे five into zero minus four into zero whole square and plus three. ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। अब फाइव की मल्टीप्लाई आप ज़ीरो से करें तो ज़ीरो जाएगा, यहाँ पर जीरो का होल स्क्वायर जीरो ही होगा और जीरो की मल्टीप्लाई जिससे करेंगे तो क्या जाएगा, जीरो आ जाएगा और ये प्लस थ्री होगा और जीरो जीरो से हट जाएगा, तो जीरो से जीरो के मतलब वैल्यू ही नहीं रह गई, तो क्या यहाँ पर रह गया प्लस थ्री और ये जो इसकी वैल्यू हो जाएगी ये प्लस थ्री हो जाएगी। ठीक, आइए second number question, second number question पर भी पी एक्स यही रहेगा, P x is equal to five x minus four x square plus three. X की जो वैल्यूज दी हुई है वो x की वैल्यू माइनस वन है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे जहाँ जीरो लिखा था अब वहाँ पर माइनस वन लिखिएगा और five into minus one minus four into minus one whole square plus three हो जाएगा। तो यहाँ पर ये माइनस फाइव होगा, ये प्लस हो जाएगा, लेकिन वन की मल्टीप्लाई फोर से minus four plus three, minus four five minus four minus nine और plus three is equal to minus six. इसका आंसर जो होगा वो माइनस सिक्स होगा। थर्ड क्वेश्चन के लिए पी एक्स, पी एक्स आपका सेम है, five x minus four X square plus three और x की वैल्यू टू है। तो यहाँ पर जो x की वैल्यू हो जाएगी, जब हमने जीरो लिख दिया, फिर वन लिखा, माइनस वन और फिर यहाँ पर अब टू है तो टू लिख दिया जाएगा। यहाँ पर five into two minus four into two whole square and plus three, five two जा टेन, माइनस टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन एंड प्लस थ्री। देखिए टेन प्लस थ्री थर्टीन और माइनस सिक्सटीन, थर्टीन से माइनस सिक्सटीन जाएगा तो माइनस थ्री, ये इसकी वैल्यू होगी। इसी तरह से ये जो क्वेश्चंस में वैल्यूज़ दी गई हैं इनको आप सब्स्टिट्यूट करें और पी एक्स आपका यही रहेगा। पी एक्स में हमने कोई चेंज नहीं किया है, केवल हमने एक्स की वैल्यू को चेंज कर दिया ताकि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो सके। तो आप इसको यहाँ एक्स की जगह पर फाइव इस तरह से रख करके इस वैल्यूज़ को फाइंड करेंगे। इसका आंसर पब्लिकली कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें आप, और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में उस प्रॉब्लम को भी लिखिए ताकि मुझे पता लगे कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, क्या आपको समझ में आया, कितना समझ में आया, आप कहाँ नहीं समझ पा रहे हैं, इस चीज़ को हम समझ सकें। इसे एक बार अच्छी तरह से कॉपी कर लीजिए और इस होमवर्क को ज़रूर करिएगा, पब्लिकली कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thanks to watch.